गवर्नमेंट जॉब इंसान इसलिए पाना चाहता है, एक तो पावर बहुत है और दूसरा पैसा भी बहुत है, और पैसे से मतलब है कि सैलरी बहुत अच्छी है। तो आज हम डिस्कशन करने वाले हैं कि सारी की सारी जितनी भी SSC CGL के अंदर पोस्ट हैं, चाहे MTS की पोस्ट है, चाहे सीएचएसएल की पोस्ट है, जितनी भी पोस्ट आपको देखने को मिलती है एसएससी के पेपर के थ्रू, उनकी सैलरी लेटेस्ट कितनी है आज की डेट में और भविष्य में कितनी और हो सकती है, बढ़ोतरी क्या रहती है, इंक्रीमेंट्स क्या रहते हैं, पर्क्स क्या रहते हैं, सारी की सारी चीज़ें आज इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। बहुत मोटिवेशनल आपके लिए रहने वाली है अगर आप गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो। चलिए स्टार्ट करते हैं। My name is GV Singh, एक बार फिर से आपके सामने हाजिर हूं। आइए सबसे पहले तो देखिए, मैंने बहुत सारा अलग अलग कैटेगरी में इसको बांटा हुआ है। फर्स्ट कैटेगरी को अगर मैं बात करता हूं तो ये छियालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट की हम बात करते हैं। इसके अंदर देखिए इंस्पेक्टर की, एएसओ की, ये सारी की सारी पोस्ट इसके अंदर इंक्लूड होती हैं। अब देखिए कि बेसिक सैलरी इसके अंदर रहती है forty four thousand nine hundred और मैं ये एक्सपेक्ट करके चल रहा हूँ कि जब तक आप लगेंगे ना, आज की डेट में जैसे डीए पॉइंट फोर सिक्स लगना चाहिए, फोर्टी सिक्स परसेंट लगना चाहिए, लेकिन जब तक आप लगेंगे तब तक पचास परसेंट हो चुका होगा, है ना। तो इसलिए इससे भी ज़्यादा हो चुका होगा इवन डीए, महंगाई भत्ता इसको बोलते हैं। तो मैं अभी पॉइंट फाइव से ही कैलकुलेट कर देता हूँ कि आपके पास कितनी आएगी। ये इंपॉर्टेंट है आज की वीडियो में कि आपके पास रियल में आएगी इतनी, है ना। तो पॉइंट फाइव से इस बेसिक पे को मल्टीप्लाई कर लेंगे तो बाईस हज़ार चार सौ पचास। फिर एक ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस मिलता है। अगर मैं एक्स सिटी के हिसाब से सारी कैलकुलेट करके आपको बता दूंगा तो यहाँ पे देखिए कि छत्तीस सौ को वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई कर लेना है ना, क्योंकि इसके अंदर भी क्या रहता है कि छत्तीस सौ तो रहता ही है, साथ में इसके अंदर भी बढ़ोतरी रहती है डीए की। तो जैसे पॉइंट फाइव यहाँ है, तो अगर आपने किसी ने भी थोड़ा सा मैथ्स पढ़ा हो तो ये मल्टीप्लाइंग फैक्टर है, तो वन पॉइंट फाइव लगेगा, तो चौवन सौ ये हो गया। फिर हाउस रेंट जो है ये भी एक्स वाई जेड सिटी के अकॉर्डिंग ही होता है। और अगर आप देखिए कि यहाँ पे अगर महंगाई भत्ता जो होता है, डीए होता है, ये फिफ्टी परसेंट को क्रॉस कर जाए तो यहाँ पे हाउस रेंट को थर्टी परसेंट होना ही पड़ेगा आज की डेट में, जबकि पॉइंट टू सेवन है, है ना। तो ये थर्टी परसेंट हो गया, तो चवालीस हज़ार नौ सौ का थर्टी परसेंट करेंगे तो तेरह हज़ार चार सौ सत्तर। तो सबको ऐड कर देंगे तो eighty six thousand two hundred twenty जो रुपीज़ है, ये एक टोटल इनकम बनती है आपके इंस्पेक्टर की। लेकिन इसके अंदर एनपीएस की डिडक्शन आपकी रहती है, वो कितनी रहती है, बेसिक और डीए का दस परसेंट। तो इन दोनों को ऐड करके इसका दस परसेंट निकालेंगे तो सिक्स सेवन थ्री फाइव बनेगा। और एक सीजीएचएस कार्ड होता है जो मेडिकल कार्ड आपका बनता है या आपकी फैमिली के लिए बनता है, तो ये हर महीने आपके चार सौ पचास रुपए कटते हैं। लेकिन इसका फायदा भी है कि आपको बहुत ही सस्ते में इलाज हो जाता है। तो ये तो कटेंगे ही कटेंगे, इनको काटने के बाद आपका seventy nine thousand thirty five rupees बनती है। लेकिन अब देखिए कि इतनी तो है नहीं, ये तो आपकी इन हैंड सैलरी बनेगी। अगर आप हाउस रेंट लेंगे तो ही आपको ये मिलेगा अमाउंट, नहीं तो ये वाला अमाउंट भी आपका हट जाएगा, है ना। क्यों हटेगा? क्योंकि आपने क्वार्टर ले लिया, तो फिर ये अमाउंट को आप हटा के अपनी सैलरी को कैलकुलेट कर सकते हैं। थर्टीन थाउजेंड इसमें से माइनस कर लेना। फिर अब आप देखिए कि एनपीएस जो है एक चौदह परसेंट का गवर्नमेंट भी देती है। तो अब आप देखो कि ये किस, किसका चौदह परसेंट होता है, तो आप देखिए कि ये और ये का चौदह परसेंट, तो जब आप करेंगे फोर्टीन परसेंट तो नाइन फोर टू नाइन रुपीज़ बनता है। तो ये भी आपको मिलेगा, लेकिन रिटायरमेंट के बाद एक तरह का मिलता है। तो ये और ये ये टोटल मिला के आपकी ग्रोस सैलरी हो जाती है। तो जब करेंगे तो 95,649 ग्रोस सैलरी होगी। ये इन हैंड सैलरी नहीं बोल रहा हूँ, ये ग्रोस सैलरी की बात कर रहा हूँ मैं। अब इसके अलावा देखिए कि क्या रहता है कि कुछ पोस्ट ऐसी रहती है जिसमें स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस मिलता है, वो मिलता है 20% ऑफ बेसिक पे। तो इसका बेसिक पे का 20% है ना। जैसे आप सीबीआई की बात करेंगे तो वहाँ सिक्योरिटी अलाउंस मिल रहा होगा, या फिर एक छुट्टियाँ नहीं होती तो एक मंथ की एक्स्ट्रा सैलरी मिल रही होगी, तो वो एक्स्ट्रा मंथ की सैलरी जैसे मान लीजिए कि इसको और इसको, क्योंकि हर चीज़ नहीं मिलती है उसमें, है ना, तो ये और ये मिल गई तो 67350 को 12 से डिवाइड कर लीजिएगा तो ये एक मंथ का आपका एक तरह से ऑन एन एवरेज आ जाएगा। मिलती तो एक साथ ही है सारी की सारी, लेकिन एक मंथ के हिसाब से अगर निकालनी हो ताकि आपको मंथली एक मोटिवेशन मिल जाए, तो ये फैक्टर भी ऐड कर लेना है। जैसे मैंने आईबी की वीडियो में बताया था कि ये उसमें जुड़ा होता है तो उसकी सैलरी बहुत ज़्यादा हो जाती है इसी वजह से। नेक्स्ट हम बात करते हैं कि अगर आप डिविजनल अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, जेएसओ बनना चाहते हैं, सीनियर टीए, तो ये है कि टीए से प्रमोशन होकर सीनियर टीए बनता है ना। और अगर एनआईए में इंस्पेक्टर बनना चाहते हैं, ये सारी कौन सी है, बयालीस सौ जीपी की, बयालीस सौ ग्रेड पे की पोस्ट है। अब इसके अंदर बेसिक पे कितनी रहती है, पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये बेसिक पे रहेगी। अब अगेन सारी कैलकुलेशन वही है, पॉइंट फाइव के फैक्टर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सत्रह हज़ार सात सौ हो गया डीए, ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस अगेन चौवन सौ हो गया, एचआरए कितना हो गया इसका दस हज़ार छः सौ बीस रुपये हो गया। सबको ऐड कर दीजिए तो कितना बनता है, six nine one two zero rupees बनती है। लेकिन इसमें से डिडक्शन भी होनी है, तो गवर्नमेंट की जो डिडक्शन यहाँ पे होगी, बेसिक और डीए का दस परसेंट ले लीजिए, इतनी डिडक्शन आपके अकाउंट से होगी, तो इसका मतलब five three one zero rupees इसमें से माइनस करने पड़ेंगे, साथ में सीजीएचएस का रेट भी माइनस करना पड़ेगा। तो आपका ये sixty three thousand three hundred sixty rupees आपके इन हैंड सैलरी होती है। और अगर आपने घर ले रखा है तो फिर ये जो दस हज़ार छः सौ बीस रुपये है वो इसमें से माइनस कर लेना है ना, अगर गवर्नमेंट क्वार्टर ले रखा है, है ना, तो फिर तो ये नहीं मिलेगा ना आपको। अदरवाइज अगर क्वार्टर नहीं ले रखा है तो इतनी सैलरी आपको मिलेगी। प्राइवेट में तो आजकल नहीं मिल रही है, बहुत मुश्किल है, लोग पाँच दस हज़ार रुपये में धक्के खा रहे हैं। फिर आगे एनपीएस की बात करते हैं, जो गवर्नमेंट का शेयर रहता है, तो अगेन मैंने बताया कि बेसिक और डीए को ऐड कर लीजिए, उसका चौदह परसेंट निकाल लीजिए तो सेवन फोर थ्री फोर बनता है। अगर आपको ग्रोस सैलरी निकालनी है तो ग्रोस सैलरी कितनी हो जाएगी, इस वाले अमाउंट को और इस वाले अमाउंट को ऐड कर देना, तो seventy six thousand five hundred fifty four rupees क्या होगी, ग्रोस सैलरी होगी, और इन हैंड सैलरी इसकी sixty three thousand three hundred sixty rupees हो गई। अब आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट हमारी जो आता है ग्रेड पे, यह है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की। अट्ठाईस सौ ग्रेड पे में इसमें क्या होता है, ऑडिटर हो गया, अकाउंटेंट हो गया, ये सब है अट्ठाईस सौ ग्रेड पे के। और अभी तो देखिए कि अलग अलग रूल्स मोदी जी लाते रहते हैं, है ना, कोई ना कोई। पहले जैसे मान लो कि तीन साल में प्रमोशन हो जाती थी कैग के अंदर, अब छः साल कर दी है, तो बस स्लो करने जा रहे हैं, करे जा रहे हैं प्रमोशनों को, बट ठीक है, आप डिमोटिवेट मत होइए, एटलीस्ट कुछ ना कुछ तो है ना मोटिवेशन वाली चीज़ें। तो बेसिक पे इसकी उनतीस हज़ार दो सौ होगी, डीए हो गया चौदह हज़ार छः सौ, इसको ही पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया, अगेन वही सेम कैलकुलेशन है। ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस चौवन सौ, H R A X C T में कितना होगा एट सेवन सिक्स जीरो, सबको ऐड कर दीजिए, fifty seven thousand nine hundred sixty rupees इसकी टोटल सैलरी बनती है।
अब इसके अंदर एनपीएस की डिडक्शन करेंगे तो 4380 की, और सीजीएचएस रेट इसके अंदर कम डिडक्ट होते हैं ना, ये स्लैब्स हैं, तो ढाई सौ रुपये ये माइनस होंगे। तो ये टोटल आपके पास जो इन हैंड सैलरी बनेगी ना एक ऑडिटर की fifty three thousand three hundred thirty rupees बनेगी इन हैंड सैलरी। अब एनपीएस अगर गवर्नमेंट का देखा जाए शेयर तो वो कितना है, चौदह परसेंट होगा बेसिक डीए का, तो वो six one three two rupees बनता है। अब ये वाला और ये वाले अमाउंट को दोनों को ऐड कर देंगे तो ग्रॉस सैलरी आ जाएगी, क्योंकि ये मिलेगा रिटायरमेंट के बाद, लेकिन है तो आप ही का, तो दोनों को ऐड करते हैं तो sixty four thousand ninety two rupees, लगभग चौंसठ हज़ार रुपये सैलरी आपकी आ जाती है एक ऑडिटर की, है ना, अट्ठाईस सौ ग्रेड पे की। समझ गए इस चीज़ को, आगे बढ़ते हैं। अब मैं बात करता हूं आपसे, <clears throat> ये जो है चौबीस सौ ग्रेड पे की है, चौबीस सौ जीपी की। इसके अंदर क्या है, T A P A S A, ये वाली है ना, टैक्स असिस्टेंट, चाहे आप जीएसटी के अंदर जाइए, एक्साइज के अंदर, या सीबीडीटी के अंदर यानी कि इनकम टैक्स के अंदर जाइए, कहीं भी जाइए, और चाहे पोस्टल असिस्टेंट लग जाइए, सॉर्टिंग असिस्टेंट लग जाइए, सबकी यही सैलरी रहने वाली है। बेसिक इसके अंदर पच्चीस हज़ार पाँच सौ, डिविजनल डीए जो है महंगाई भत्ता है, जो डीए में ना डिविजनल अकाउंटेंट दिमाग में आता है, तो पॉइंट फाइव इसका कर दीजिए तो बारह हज़ार सात सौ पचास, ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस चौवन सौ, और एच आर ए जो बनता है वो बनता है सेवन सिक्स फाइव जीरो। सबको ऐड कर देंगे तो कितना बनेगा, fifty one thousand three hundred rupees इसकी टोटल सैलरी। लेकिन इसके अंदर से एनपीएस अगेन डिडक्ट होगा थ्री एट टू फाइव का, और सीजीएचएस भी डिडक्ट होगा, तो दोनों डिडक्ट होने के बाद आपके पास इन हैंड सैलरी एक टैक्स असिस्टेंट अगर आप बनते हैं तो forty seven thousand two hundred twenty four rupees आएगी। और क्योंकि गवर्नमेंट का शेयर भी रहता है चौदह परसेंट, तो अगेन ये चौदह परसेंट बेसिक और डीए का करेंगे तो फाइव थ्री फाइव फाइव बनता है। इसको और अगेन इसको ऐड कर लेंगे तो ग्रोस सैलरी आ जाएगी, टोटल सैलरी। तो इसको और इसको ऐड कर लीजिए तो fifty six thousand six hundred fifty five rupees एक टीए की सैलरी है, जो कि एक बहुत अच्छी सैलरी मानी जाती है। लेकिन इन हैंड इतनी मिलेगी। अगर आपने ऑलरेडी क्वार्टर ले रखा है तो ये वाला अमाउंट माइनस कर लीजिएगा इस वाली में से, तो लगभग चालीस हज़ार के आसपास आपकी सैलरी होगी इन हैंड। फिर अब नेक्स्ट आता है आपका एमटीएस के लिए। ये अठारह सौ जीपी की पोस्ट है, अठारह सौ ग्रेड पे की पोस्ट है। यहाँ पे देखिए अगेन बेसिक अठारह सौ ग्रेड पे की तो अठारह हज़ार रुपये इसका क्या हो गया, बेसिक पे होगी। फिर डीए इसके अंदर इसका पॉइंट फाइव निकाल लीजिए, नौ हज़ार रुपये को। ट्रांसपोर्टेशन अलाउंस इसमें कम रहता है क्योंकि ये एमटीएस की पोस्ट है, और यहाँ पे क्या रहेगा, तेरह सौ पचास को एक पॉइंट पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो दो हज़ार पच्चीस रुपये रहेगा। और H R A X C T में क्या है, अगेन वही मैंने बताया था पॉइंट थ्री से थर्टी परसेंट से मल्टीप्लाई करना होता है अठारह हज़ार को, तो ये फिफ्टी फोर हंड्रेड बन गया। तो टोटल एक एमटीएस की सैलरी जो बनती है वो चौंतीस हज़ार चार सौ पच्चीस रुपये बनती है। अगेन गवर्नमेंट का जो एनपीएस का डिडक्शन होता है वो सत्ताईस सौ रुपये है और सीजीएचएस का ढाई सौ, तो इसके बाद thirty one thousand four hundred seventy five rupees ये आपको इन हैंड मिलती है अगर आपने क्वार्टर नहीं लिया हुआ है तो। लेकिन अगर एनपीएस गवर्नमेंट का भी मिला दिया जाए जो चौदह परसेंट का होता है बेसिक और डीए का ऐड करके उसका चौदह परसेंट निकाल लीजिए तो थ्री सेवन एट जीरो गवर्नमेंट भी ऐड कर रही है। और यहाँ पे आप देखिए चौंतीस हज़ार चार सौ पच्चीस आपको ऑलरेडी टोटल मिल रही थी, तो दोनों को ऐड कर लिया तो thirty eight thousand two hundred five rupees जो है एक एमटीएस की सैलरी बनती है। ये ग्रोस हो गई और ये इन हैंड हो गई। क्या आप समझ पाए हैं? ये सारे के सारे सैलरीज मैंने बता दी। अब इसके अलावा और क्या-क्या मिलता है वो भी मैं आप लोग को बता देता हूँ।
एक मिलती है एचटीसी। एचटीसी क्या होती है? घर जाने के लिए, है ना, हाउस ट्रैवल अलाउंस होता है, साल में मिलती है एक। अब ये आपकी डिपेंड करता है ना, जैसे अगर इंस्पेक्टर है तो सेकंड एसी तक अलाउड है, फिर सीनियर टीए है तो फिर उसको भी सेकंड एसी तक ही अलाउड रहती है ना, टीए है तो थर्ड एसी तक अलाउड है, ऐसे करके स्लैब्स बनी हुई हैं। इसके अलावा आप क्या कर सकते हैं, चार साल जब कंप्लीट हो जाते हैं तो उसमें क्या होता है, हर दो साल की गैप के अंदर आप एक एलटीसी भी ले सकते हैं। एलटीसी होती है कि पूरे इंडिया में आप कहीं भी जा सकते हैं घूमने फिरने, उसका पूरा खर्चा आपको मिलता है ट्रैवल का, ठीक है। और इसके अलावा एक रहता है आपका चिल्ड्रन अलाउंस, तो दो बच्चों तक आपको चिल्ड्रन अलाउंस मिलता है, लगभग फिफ्टी फोर थाउजेंड रुपीज़ वो आपको दो बच्चों के मिलते हैं, प्रोवाइडेड कि आपके दो बच्चे हैं। और इसके अलावा मेडिकल फैसिलिटी तो है ही है कि कोई भी इलाज कितना भी महंगा हो वो सारे का सारा आपका कवर इसके अंदर रहेगा। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं। और हर साल जो है तीन परसेंट की आपकी सैलरी में इंक्रीमेंट होगा ही होगा, ये फिक्स्ड है इंक्रीमेंट। इसके अलावा डीए कम से कम आपका देखिए कि हर छः महीने बाद ना दो से तीन परसेंट बढ़ ही जाता है, तो साल में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि चार से छः परसेंट के बीच में डीए आपका बढ़ जाता है। तो आप देखिए कि बहुत एक अच्छा इंक्रीमेंट भी आपको देखने को मिलता है। प्राइवेट में जाएंगे वहाँ भी पाँच से दस परसेंट ही रहता है, बहुत अच्छा परफॉर्म कर लेंगे तो पंद्रह से बीस परसेंट भी मिल जाता है प्राइवेट के अंदर। तो यहाँ भी बहुत अच्छा आपको इंक्रीमेंट सैलरी के अंदर देखने को मिल रहा है। तो मुझे नहीं लगता कि इसके अलावा कोई भी डिमोटिवेशन की बात है यहाँ पे। आपकी जो प्रमोशन जब होंगी होंगी, लेकिन एटलीस्ट आप एक बार एंटर कर जाइए तो आपका बहुत ही बड़ा बेनिफिट हो जाएगा। और जितना आप लेट कर रहे हैं उतना ही आपके लिए दिक्कतें बढ़ रही हैं, कॉम्पिटिशन बढ़ता जा रहा है, आगे प्रमोशन स्लो होती जा रही है, आपकी सीनियरिटी लूज होती जा रही है। इसीलिए कोशिश करो कि एक ही बार में अच्छे से तैयारी करके इसको एग्जाम को फोड़ दो, ठीक है। बार बार मेहनत करने से कुछ नहीं होने वाला है, एक ही बार ढंग से मेहनत कर लो। अभी समय है, काफ़ी समय मिल गया इस बार अगले सीजीएल के लिए, तो आप उसके लिए मेहनत कीजिए। आप एमटीएस के लिए तैयारी करें, एमटीएस के लिए कीजिए। और इसके अलावा आपको मालूम है कि इस बार जो हमारे कोर्स के अंदर से पच्चीस में से अठारह क्वेश्चन, अठारह क्वेश्चन पच्चीस में से मेंस के अंदर की मैं बात कर रहा हूँ सीजीएल में हमारे कंटेंट से आए डायरेक्ट क्वेश्चन, जिसकी वीडियो ऑलरेडी मैंने बना के प्रूफ वीडियो बताया भी था आपको। ये हमारा जीएस का रामबाण बैच है, एकदम इसके अंदर लेटेस्ट चीजें सारी की सारी एड ऑन की गई हैं, दो सौ से ज्यादा वीडियो है, मॉक टेस्ट आपको मिल रहे हैं, डेली टारगेट बताया जाता है कि आज आपको ये पढ़ना है, पीडीएफ्स आपको दी जाती हैं। जीएस के सभी सब्जेक्ट्स इसमें मैंने खुद ने पढ़ाए हैं, ऐसा नहीं कि किसी और टीचर से पढ़वाए। छोटे छोटे जो टॉपिक रहते हैं ना सेंसस वगैरह, वो एक आशीष सर ने कवर किए, पाँच पाँच दस दस मिनट वाले टॉपिक रहते हैं, लेकिन जो मेन जितने भी सब्जेक्ट हैं वो सारे मैंने खुद ने पढ़ाए हैं, ठीक है भाई। इसके अलावा इसके अंदर आपको एमसीक्यू दिए जाते हैं ताकि आपकी प्रैक्टिस में कोई कमी ना रहे। और यहाँ पे मैं पर्सनली खुद विजिलेंट रहता हूँ, बहुत ज़्यादा मैसेजेस आप लोगों के देखता हूँ, आपको रिप्लाई खुद मैं बहुत बार करने की कोशिश करता हूँ। आपको नहीं पता होता कि मैं रिप्लाई कर रहा हूँ, लेकिन बहुत बार मैं खुद भी करता हूँ रिप्लाई आप लोगों को। और चैट बॉक्स अलग से दिया गया है, वहाँ पर चैट करते हैं तो कोई भी आपकी क्वेरी होती है उसको मैं खुद कोशिश करता हूँ कि जितना मेरे से हो पाए, नहीं तो टीम तो है ही आपके साथ सपोर्ट करने के लिए। तो यहाँ पर आप हमारे साथ फुली अटैच्ड हो जाते हैं। ये कोई ये नहीं है कि मेरे को पैसे कमाने हैं, जो हमने कॉस्ट रखी हुई है ना ये तो सारी सर्वर की कॉस्ट है। लोग एक वीडियो को एक ही बार देखने के लिए अलाउ करते हैं ऐप पे। हम कहते हैं तुम दस लाख बार देखो चाहे कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें बात, हमें ये नहीं है कि हमें सर्वर की कॉस्ट बचानी है, ये बचाना है, वो बचाना, कुछ नहीं बचाना हमें। हमारा मोटिव इतना ही है कि आप तक ये अच्छा कंटेंट पहुंच पाए। बच्चे मेरे को बोलते हैं कि सर आ, मैं अपने घर के आसपास एक प्राइवेट ट्यूशन लग गया था, वहाँ पर मेरे को उन्होंने इतना समय बर्बाद कर दिया, मेरे दस हज़ार खराब हो गए, मेरे ग्यारह हज़ार खराब हो गए, मेरे को समझ नहीं आ रहा क्या मैं अब आपका पढ़ूँ कि उनका पढ़ूँ। मैं बोलता हूँ कि भैया एक बार कंटेंट कंपेयर करके देख लो, तुम अपने प्राइवेट टीचर का भी, ऑनलाइन जितने भी टीचर हैं उनका भी, दोनों साइड रख लेना कंटेंट, आपको खुद समझ में आ जाएगा कि किसका कंटेंट पढ़ना चाहिए और किसका नहीं पढ़ना चाहिए, है ना। हमने जो चीज़ें दे दी है बहुत मेहनत करके बनाया हुआ है, तीन चार साल की मेहनत है, वो एक दिन की मेहनत नहीं है। लोग हर छः महीने में नया बैच निकाल देते हैं, हम हर छः महीने में नया बैच नहीं निकालते हैं। रीज़न बीइंग कि हम जब तक हम सॉलिड कंटेंट ना बना लेना तब तक कुछ नहीं निकालते हैं। तो आपको पता है कि तीन चार साल की मेहनत के बाद ही ये बैच पहली बार मैंने निकाला है, कोई ज़्यादा टाइम हुआ ही नहीं इस बैच को निकले, चार से पाँच महीने तो हुए इस बैच को निकले और उसी में मैंने कवर कर दिया। इतनी फास्ट पेस में हम इस बैच को कवर करते हैं। तो आप खुद समझदार हैं और किसी का भी आपको और किसी का अच्छा लगता है पढ़िए, लेकिन है ना, लीजिए उसका पढ़ लीजिए, लेकिन अगेन बात वही है कि एक बार ही देख लेना, बाद में गोल घूम के फिर वापस से यहीं आके सारा कंटेंट पढ़ना पड़ जाएगा आपको। तो अपना टाइम वेस्ट मत कीजिए, टाइम इज़ योर मतलब मेन मनी, है ना, ये आप ध्यान रखिएगा यहाँ पे। और कोर्स की फ़ी हमने बहुत ही कम अभी ऑफर के अंदर कर रखी है कि सिक्स डबल नाइन रुपीज़ में आपको वैलिडिटी मिल रही है बारह मंथ की और सेवन डबल नाइन में मिल रही है एटीन मंथ की। अभी दो से तीन दिन के अंदर हम क्या करने वाले हैं, इसकी वैलिडिटी कम होने वाली है, तो अभी आप इसको लेना चाहें तो ले सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एक कूपन कोड अप्लाई करने की बात करेंगे तो आप राम नाम का एक कूपन कोड होता है, राम, है ना, राम लिख देना बस, आपको कूपन कोड अप्लाई हो जाएगा। जो भी उसमें एक्स्ट्रा कुछ ऑफ होगा तो वो कूपन कोड्स के थ्रू आप लगा सकते हैं। रही बात हिंदी के बच्चों की, तो भाई हिंदी के अंदर हमने क्या क्या प्रोवाइड किया मैं पहले ही आपको बताता हूँ। स्टैटिक आपको बाइलिंगुअल मिल रहा है सारे का सारा, जो जितने भी पचास से साठ टॉपिक हैं स्टैटिक है ना, सारे बाइलिंगुअल मिल रहे हैं। और इसके अलावा एमसीक्यू आपको सारे के सारे बाइलिंगुअल मिलेंगे। आपको <clears throat> जो मेन सब्जेक्ट की पीडीएफ्स रहती हैं, है ना, जैसे हिस्ट्री की, बायो की, वो आपको बाइलिंगुअल मिलेगी। इसके अलावा जितना भी इसके अंदर आगे हिंदी का कंटेंट भी होगा ना, वो भी इसी बैच के अंदर ऐड होगा, उसके लिए अलग से कोई बैच नहीं करेंगे, इसी में सब कुछ ऐड होगा। तो जो हिंदी के स्टूडेंट है तब तक आप स्टैटिक का पढ़ लीजिए, अगले एक से डेढ़ महीने में हम हिंदी भी स्टार्ट कर देंगे, इसके अंदर बहुत कुछ कंटेंट अपडेट करने वाले हैं, तो आपके लिए ये बेनिफिट हो जाएगा। ठीक है भाई, तो ये इसका जो ऐप का लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया, दूसरा हमारे टेलीग्राम का लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिया। दोनों जगह आप एक्टिवली हमें फॉलो कीजिए, बहुत आपका बेनिफिट होगा। जितना मैक्सिमम मेरे से हो पाएगा मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। ठीक है, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care, see you, love you all.